हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel MS digitals में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसा कि आपने अगस्त 2020 में हमारा एक वीडियो डाला हुआ था, कोचिंग क्लासेस जो चलती हैं उसमें बच्चों को जो कोचिंग के लिए स्कॉलरशिप मिलनी थी एससी और ओबीसी के स्टूडेंट्स को, तो उसके लिए एक नई अपडेट आई हुई है। उसमें पिछले साल लिस्ट वन और लिस्ट टू जो जनरेट हुई है सिलेक्शन लिस्ट, उसमें 2000 छात्रों का चयन हुआ है। तो उनके लिए एक न्यू अपडेट है कि क्या वो अपडेट है, चलिए जानते हैं हम। अभी कई लोगों उसमें जो हैं उनको अभी तक के किसी प्रकार का पैसा नहीं मिल पाया है और बहुत से प्रश्न लोगों के मन में, तो वो सारे प्रश्नों के जवाब आपको इस वीडियो को देखने के बाद मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करेंगे हम। वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाहेंगे, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ आपको मिलती रहें। और नीचे जो बेल आइकॉन दिखा रहा है आपको, उसे प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि हमारे कोई भी नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो सकें। साथ ही यदि आप हमारे चैनल में ज्वाइन करना चाहते हैं तो देखिए आप ज्वाइन का एक बटन दिखाई देगा आपको, उसमें आप ज्वाइन जाकर कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या ये न्यू अपडेट है। तो जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही चुका होगा कि ये पोर्टल को फिर से खोल दिया गया है। पोर्टल को दस सात दो हज़ार इक्कीस तक के लिए खोला गया है। तो ये किस लिए खोला गया है, चलिए आइए इस वीडियो में पूरी चीज़ें जान लेते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो। चलिए इसके लिए सबसे पहले हम गूगल पर सर्च करेंगे coaching dash M S J E. तो इसे हम टाइप कर लेते हैं coaching dash M S J E और इसे सर्च करेंगे। ये देखिए, ये हमने इसे सर्च करने के लिए क्लिक कर दिया है। अब यहाँ पर देखिए आपको वेबसाइट आएगी coaching dash M S J E की डॉस जे ई, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए इसका मेन वेबसाइट का मेन पेज ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप coaching dash M S G में दिखा रहा है कि ये जो स्कीम है free coaching for S C and O B C students, मतलब जो अनुसूचित जाति और अन्य पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थी हैं जो कोचिंग क्लास में कोचिंग ले रहे हैं, ये उनके लिए स्कीम है। यहाँ पर देख सकते हैं आप। जैसा कि आपको पता ही है कि ये जो स्कॉलरशिप है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो ministry of social justice and empowerment का जो डिपार्टमेंट है, मंत्रालय है, वहाँ सर वहाँ से रिलीज़ की जाती है। इसे दो किस्तों में दिया जाता है, फिफ्टी परसेंट पहले दे दिया जाता है और फिफ्टी परसेंट बाद में दिया जाता है। तो चलिए इसमें जो भी अभी न्यू अपडेट आई है उसके बारे में हम आपको बताते हैं। तो जैसा कि हमने आपको कहा है कि एक न्यू अपडेट है, तो ये देखिए नीचे की तरफ में आप जब जाएंगे notice for provisionally selected applicants ये लिखा हुआ है। इसके आगे लिखा है कि क्लिक here for notification. तो यहाँ एक नोटिफिकेशन डला हुआ है, उस नोटिफिकेशन में क्या-क्या बताया गया है चलिए आपको ओपन करके दिखा देते हैं हम। ये देखिए, ये हमने ओपन कर लिया है, यहाँ पर ये पीडीएफ फाइल डली हुई है यहाँ पर। तो इस पीडीएफ फाइल में क्या-क्या बताया गया है ये हम आपको थोड़ा शॉर्ट में बताएंगे, आप डीपली इसे अच्छे से समझ लीजिएगा पढ़ने के बाद, आप खुद भी डाउनलोड करके देख सकते हैं।
तो चलिए इसमें सबसे पहले आप देखेंगे कि इसमें एक नोटिफिकेशन नंबर दिया हुआ सबसे ऊपर, government of India ministry of social justice and empowerment की तरफ से ये नोटिफिकेशन डाला गया है। इसका सेक्शन भी दिखाया गया है इसमें। इसके बाद आप देखेंगे कि ये नोटिफिकेशन किस लिए डाला है ये भी दिखाया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग के छात्रों के लिए मुफ्त कोचिंग योजना के मोड टू, ये मोड टू क्या है ये भी हम आपको आगे बताएंगे, मोड टू और मोड वन। चलिए मोड टू के तहत पहली दूसरी सूची के माध्यम से 2020-21 के दौरान अंतिम रूप से चुने गए उम्मीदवारों से दस्तावेज जमा करने के लिए ये नोटिफिकेशन डाला गया है। यहाँ बताया गया है कि यदि आपका फर्स्ट और सेकंड लिस्ट जो आई थी उसमें यदि सिलेक्शन हुआ था तो आपको क्या करना है, अब फाइनल सिलेक्शन होने वाला है वो 2000 स्टूडेंट्स का जिनके नाम लिस्ट में आए थे, तो उनको यहाँ पर क्या करना है, अपने दस्तावेज अपलोड करने हैं, ये यहाँ पर बताया गया है। इसके बाद देखिए आप, ये जो हमने यहाँ पर इसको हाईलाइट किया हुआ है, इसमें देखेंगे आप कि इसमें बताया गया है कि 2020 और 21 में जो मुफ्त कोचिंग योजना के लिए जो आवेदन मांगे गए थे उसमें मोड टू के लिए 2000 स्टूडेंट को सिलेक्ट किया जाना है, जिसमें आवेदन जो अगस्त 2020 में आपने किया था उसमें से 2000 स्लॉट के लिए जो आवेदन मांगे गए थे उसमें से 2000 लोगों का सिलेक्शन कर लिया गया है, जिनको अभी सिलेक्शन के बाद अंतिम रूप से सिलेक्ट किया जाना बाकी है। तो इसीलिए ये नोटिफिकेशन डाला गया है। यहाँ पर दिखा रहा है कि जो पहली लिस्ट डली थी इसमें जो आ, उसमें 1332 उम्मीदवार को सिलेक्ट किया गया था। वहीं जब दूसरी लिस्ट डाली गई उसमें छः हज़ार सॉरी छः सौ अड़सठ उम्मीदवारों को सिलेक्ट किया गया। टोटल 2000 स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिए गए थे। ये प्रोविजनली सिलेक्शन लिस्ट डाली गई थी, इसे पोर्टल पर अपलोड भी किया गया था। यदि इसमें आपका नाम रहा हो तो ये न्यूज़ आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। चलिए अब आगे इसमें आप देखेंगे कि पॉइंट टू डला हुआ है। अभी हमने आपको ये जो पॉइंट वन बता चुका है, अभी पॉइंट टू में देखेंगे आप। यहाँ पर पॉइंट टू में बताया गया है कि देश में जो अभी कोविड की महामारी और जो विभिन्न गतिविधियाँ चल रही हैं उसके परिणामी जो प्रतिबंधों को ध्यान में रखते हुए ये संभावना नहीं है कि जो शैक्षणिक वर्ष में जो इस दौरान समय सही ना होने के कारण देश में जो कोचिंग का भौतिक मोड होता है, जो आप कोचिंग जाकर कोचिंग लेते हैं वो वाला जो मोड होता है उसे मोड वन भी कहते हैं। इसमें यहाँ पे मोड वन कहा गया उसे, तो वो अभी हो नहीं सकता, उसे चलाया जाना थोड़ा मुश्किल है। इसीलिए अभी इस अनिश्चितता को दूर करने के लिए पैनल के द्वारा ये निर्णय लिया गया है कि 2020-21 में जो चयनित उम्मीदवार हैं उन्हें केवल मोड टू, अब ये मोड टू क्या है हमने आपको बताया, जैसे कि हम आगे बोलेंगे तो वो मोड टू जो है वो यहाँ पर दिखाया गया है कि ऑनलाइन मोड है वो, कि अब जो भी कोचिंग होगी ऑनलाइन मोड पर होगी और उसी के लिए उम्मीदवारों को चयन किया जाएगा। अब देखेंगे यहाँ पे पॉइंट टू का वन, इसमें क्या दिखा रहा है, इसमें दिखा रहा है आपको कि जो पोर्टल है इसे फिर से ओपन कर दिया गया है। ये दस छः दो हज़ार इक्कीस से दस सात दो हज़ार इक्कीस तक के लिए फिर से खोला गया है।
इसमें जो छात्र हैं उनको इस अवधि के भीतर अपने विकल्प जो हैं उनका प्रयोग करना है। तो वो Kaise karenge? इस विकल्प में आपको क्या करना है, अपना पाठ्यक्रम, अपना संस्थान जो कोचिंग संस्थान है वो उसकी पाठ्यक्रम की अवधि फिर से आपको चयन करना है। आपको फिर से इसमें जो आपका एफिडेविट है वो अपलोड करना है, शपथ पत्र। तो ये सारी चीज़ें आपको फिर से करनी है। इसके संदर्भ में यदि आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो इसके लिए यहाँ पर जहाँ से हमने ये पीडीएफ ओपन किया, जस्ट उसी के नीचे में पोर्टल के मेन पेज पर एक एफएक्यू डला हुआ है। उस एफएक्यू को आप डाउनलोड करके अपने जो छोटे क्वेश्चन होंगे उनके आंसर उसमें देख सकते हैं। आपके मन में जो भी प्रश्न होंगे वो यहाँ पर दिया गया है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ और बताई जा रही है कि यदि आप अभी जो ये चयन कर लेते हैं, जो किसी भी प्रकार की जानकारी आप बदल रहे हैं, ये लास्ट है आपके लिए। इसके बाद आपको कोई भी जानकारी बदलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। यदि आप अभी कोई विकल्प बदलना चाहते हैं अपना कोचिंग सेंटर से लेके कोई भी चीज़, तो उसका डिटेल आपको इस डेट के पहले अपडेट कर देना है। ये यहाँ पर दिखाया गया है। इसके बाद आप देखेंगे पॉइंट नंबर टू। तो चलिए पॉइंट टू देख लेते हैं अब। देखिए यहाँ जो पॉइंट टू है, हम नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं। ये देखिए, ये जो पॉइंट टू है इस पर दिखाया गया है कि कोचिंग संस्थानों को जो पैनल में शामिल करके जो योजना के मोड वन के तहत छात्रवृत्ति प्रदान किया जाना था या जो विभाग कर रहा था, वो प्रशासनिक कारणों से विभाग में सक्षम प्राधिकारी अधिकारियों ने निर्णय लिया है कि जो उम्मीदवार मोड टू के तहत छात्रवृत्ति प्राप्त करना चाहते हैं वे वे इस योजना के मोड वन के तहत मौजूदा पैनलबद्ध या पैनल रहित संस्थानों से कोचिंग के विकल्प का प्रयोग नहीं कर सकते। इसका मतलब यहाँ पर एक पैनलबद्ध और पैनल रहित संस्थानों की कोचिंग की एक लिस्ट वो दी गई है, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं। मोड टू के लिए वो अवेलेबल नहीं है। इसमें एक अनुलग्नक वन और अनुलग्नक टू, ये देखिए इस तरह से एनेक्सर ए और एनेक्सर वन और एनेक्सर टू ये दिखाए गए हैं। तो इन कोचिंग से यदि आप कोचिंग कर रहे हैं मोड टू, तो ये मोड टू के लिए एलिजिबल नहीं है, ये यहाँ पर दिखा रहा है। तो आपको क्या है, कोचिंग बदलनी होगी यहाँ पर। और ज़्यादा जानकारी आप ले सकते हैं। इसके लिए आपको कांटेक्ट में जाना है और वहाँ पर आपको एड्रेस दिया हुआ है, उस एड्रेस में आप जाकर बात कर सकते हैं कि इसमें एग्जैक्टली क्या करना है आपको। वैसे यहाँ जो दिखाया जा रहा है वो यही है कि ये जो लिस्ट डली हुई है ये कोचिंग मान्य नहीं है मोड टू के लिए, मतलब Online Coaching के लिए। ये ऑफलाइन मोड में कोचिंग जो होना था उनके लिए थे, तो इन्हें पैनल से बाहर कर दिया गया है संस्थानों को। तो इसके लिए आप आवेदन ना करें, ये यहाँ पर दिखाया गया है। या तो आप अपना कोचिंग चेंज कर लें या फिर इनके लिए आवेदन बिल्कुल भी ना करें। ये यहाँ पर बाकायदा साफ साफ अक्षरों में लिखा हुआ है। जैसा कि हमने आपको बताया, यदि आप और ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो आप इसे गूगल ट्रांसलेट पे हिंदी में ट्रांसलेट करके अच्छे से समझ लीजिए। हो सकता है हमारे बताने में थोड़ा गलती भी हो जाए।
चलिए अब इसके बाद आपको हमने अभी पॉइंट टू बताया, अब चलिए पॉइंट थ्री की बात करें। यहाँ देखेंगे आप पॉइंट थ्री जो है इसमें ये बताया जा रहा है कि उम्मीदवारों को केवल Online Coaching के विकल्प का प्रयोग करने की अनुमति है और ऑनलाइन पाठ्यक्रम के लिए शुल्क योजना में निर्धारित शारीरिक कोचिंग के लिए शुल्क के पचहत्तर परसेंट या वास्तविक जो भी कम हो, मतलब पचहत्तर परसेंट से जो भी कम हो उससे अधिक नहीं होना चाहिए, ये दिखाया गया है। यहाँ पर दिखा रहा है कि पाठ्यक्रम की अवधि के अनुसार आपको आनुपातिक शुल्क की प्रतिपूर्ति की जाएगी। यदि आप जो पाठ्यक्रम की निर्धारित समय सीमा है उससे कम की कोचिंग कर रहे हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर साफ-साफ दिखाया गया है कि भुगतान जो है अतिरिक्त भुगतान वो शेष शुल्क जो है वो छात्र को करना होगा। यहाँ पे सिर्फ 75% का दिखाया गया है। यदि आप उससे कम समय सीमा में कर रहे हैं तो आनुपातिक मतलब आनुपातिक जो शुल्क है वो बनाया जाएगा एक, उसके हिसाब से आपको पेमेंट किया जाएगा। ये यहाँ पर दिखा दिया। अभी पॉइंट नंबर फोर की बात करेंगे आप, तो चलिए पॉइंट नंबर फोर देखते हैं हम। पॉइंट नंबर पॉइंट नंबर फोर में आप देखेंगे कि जो 2000 जो चयनित छात्र हैं जिन्होंने पहले Online Coaching के लिए इस पोर्टल पर टिक किया हुआ था फॉर्म भरते समय, उनको छोड़कर बाकी के जो स्टूडेंट हैं उन्हें क्या करना है, अपना फिर से डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। उसमें आपका कोचिंग से जो कोचिंग का विवरण है वो पूरी तरह आपका पूरा नाम, कोचिंग का पूरा पता, कोचिंग का ईमेल एड्रेस, ईमेल आईडी जो भी है आपका सम, आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है और जिस पाठ्यक्रम में आप कोचिंग कर रहे हैं वो, उसकी फ़ीस, आपका कितनी अवधि है, आपने कब स्टार्ट किया कोचिंग, कब ख़त्म होगी आपकी कोचिंग, ये सारे जो दिशा निर्देशों के तहत जानकारी मांगी गई है, शपथ पत्र मांगा गया, वो सारी चीज़ें आपको दस सात दो हज़ार इक्कीस के पहले तक वेबसाइट का जो पोर्टल है उस पर आपको अपलोड कर देना है। ये यहाँ पर पॉइंट नंबर फोर पे साफ-साफ दिखाया गया है। तो इस तरह से आपको ये सारे डिटेल पूरी कंप्लीट पढ़ लेनी है। और ये देखिए यहाँ पोर्टल पे आपको एड्रेस भी दिखा रहा है, कॉन्टैक्ट डिटेल्स, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए। और यहाँ पे देखिए ये एफ ए क्यू डाला हुआ है, ये हम आपको ओपन करके दिखा दे रहे हैं। इस तरह से आपको ये एफ ए क्यू में कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, उसके आंसर हैं। यदि आपको उनमें से कोई भी क्वेश्चन ऐसा लगता है कि आप उसको पूछना चाह रहे होंगे तो उस क्वेश्चन को आप पढ़ लें, उसके नीचे उसका आंसर भी दिया गया है। तो इसे भी आप गूगल ट्रांसलेट से हिंदी में ट्रांसलेट कर लीजिएगा और पढ़ लीजिएगा यदि आप हिंदी मीडियम हैं तो, और इंग्लिश में है तो फिर तो कोई बात ही नहीं है, आप वैसे ही समझ जाएंगे। ये न्यू अपडेट है आपका जो कोचिंग का जो स्कॉलरशिप है एससी और ओबीसी के लिए। तो अभी आपने ये सारी चीज़ें जो हमने आपको बताया, शायद हमें उम्मीद है कि आपने अच्छे से समझ ली होंगी, और ना समझ आए तो आप इस पीडीएफ को जैसा हमने बताया उस तरीके से यूज़ करें, आपको सारी चीज़ें डीपली समझ आ जाएंगी। चलिए अब इसके बाद हम बात करेंगे। तो दोस्तों आप जो 2000 स्टूडेंट हैं जो इस स्कॉलरशिप के लिए चयनित हुए हैं उन्हें बहुत बहुत बधाई। और हम चाहेंगे कि आप सभी तो चयनित हो ही चुके हैं, तो फटाफट पोर्टल पर फिर से आप लॉगिन करें अपने आईडी पासवर्ड के साथ, और फिर से आपका इस बार लास्ट है आपका डॉक्यूमेंट आपको पूरे अपलोड कर देना है, क्योंकि आपका सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुका है। लेकिन अब आपका जो सिलेक्शन के लिए ये डॉक्यूमेंट मांगे जा रहे हैं ये मोड टू के लिए मांगे जा रहे हैं। पिछली बार आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया था वो मोड वन के लिए किया था, जो कि ऑफलाइन मोड था। अब जो है आपका कोचिंग का जो मोड होगा ऑनलाइन होगा, आपकी जो कोचिंग है वो Online Coaching होगी। तो आपको जो सिलेक्शन होगा वो अब Online Coaching के लिए होगा, आपको स्कॉलरशिप भी Online Coaching के लिए दी जाएगी। तो इसके लिए आप, जैसा कि हमने आपको एनेक्स एनेक्सर वन और एनेक्सर टू बताया है, उसे ध्यान से देख लें। उन कोचिंग में यदि आप पढ़ रहे हैं तो उसमें से आपको चेंज करना होगा, क्योंकि वो ऑनलाइन मोड के लिए अवेलेबल नहीं है, उन्हें पैनल से बाहर कर दिया गया है। उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आएगी और आपको समझ भी आ गई होगी। यदि आपको ऐसा लगता है कि और भी लोगों को शेयर कर सकते हैं आप, हो सकता है इसमें और भी आपके जान पहचान के लोग चयनित हुए हों, तो इसे शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि वो भी लास्ट डेट के पहले अपना फिर से डॉक्यूमेंट अपलोड कर दें, ताकि उन्हें स्कॉलरशिप की किस्त आ जाए। काफ़ी लोगों को इंतज़ार था कि किसी का किस्त आया क्या, इंस्टॉलमेंट आई क्या, स्कॉलरशिप आई क्या। तो अब हम आपको ये फाइनल बता रहे हैं कि अब जो स्कॉलरशिप है वो मिलना स्टार्ट होने वाली है। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.
आपको ये जानकारी जरूर पसंद आएगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.